Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Robinhood Markets Share के बादे में. कि क्या इस bearish market में हमें Robinhood Markets का Share लेना चाहिए या नहीं? वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपनी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें इन लाइक का बटन दबाएं. Robinhood Markets Share क्या है? Robinhood Markets Sticker है Robinhood App का. Robinhood App अमेरिका में बहुत पापुलर है. लोग यहाँ से Start बाए करते हैं. Encrypto बाए करते हैं. Robinhood Only America में काम करता है. बागी, Outside the United States, Robinhood काम नहीं करता. अगर आप Robinhood Markets के Share लेना चाहते हैं, आप दुनिया बरसे, किसी भी कंट्री का, किसी भी कंपनी के Share बाए कर सकते हैं, किसी भी ब्रोकर से, अगर आपके मुल्क में सपोर्टेट हो. Robinhood Markets जो है, Share हमें क्यों लेना चाहिए? Based on my fundamental analysis, मैंने खुद Robinhood में बहुत बड़ा investment किया. ये नहीं कि मैं मुँ उटा के कैमरे के सामने बैड़ गया, व्यू लेने के लिए कि लोगों को बताओ कि लो, मैं आपको अपनी portfolio दिखाऊंगा कि Robinhood Markets में मैंने कितना investment किया है, और मैं आप लोगों को क्यों recommend कर रहा हूँ कि आप लोगों ने लेना चाहिए? Robinhood Market जो है, Robinhood App जो है, बहुत ही popular है अमेरिका में, प्लस, अब इनका 2022 में crypto wallet भी आ रहा है, mostly जो है, हम crypto buy करते है, Binance से, Coinbase से, Coinbase Pro से, but इन Apps का जो है, exchange का बहुत high fee होता है, Robinhood पे still हम crypto buy कर सकते है, Robinhood पे कुछ crypto है, जैसे, Ethereum है, Ethereum Classic है, Doge Coin है, Bitcoin है, हम ये Robinhood पे buy कर सकते हैं, but mostly ज्यादातर crypto Robinhood में add नहीं है, अब Robinhood ने ये feature निकालना चाहते है, कि हम अपने Robinhood App में crypto wallet add करेंगे, और सारे crypto लोग हमसे buy कर सकेंगे, so अब Coinbase का बहुत high fee है, अगर आप Ethereum buy करते हो, तो 100-200 डॉलर आपसे fee में ले लेता है, लेकिन Robinhood जो है commission free app है, आपसे बहुत, अगर आप Ethereum buy करते हो, ज्यादा से ज्यादा आप उनको 10 डॉलर जो है, minor fee दो के बाकी, कोई commission नहीं है, कोई buying and selling fee जो है Robinhood में नहीं है, so अगर, इन्शालला, अगर 2022 की January में इनका wallet जो है निकल जाता है, इनका stock जो है all time high जाएगा, अब इनका stock जो है trading कर रहा है, 18 डॉलर और 19 डॉलर की बीच में, मैंने खुद shares लिये हैं, मैं आपको screen पे ले जाता हूँ, लेकिन ये fundamental analysis जो है, अगर आप इसे buy करते हो और hold करते हो, लाजमी बात नहीं, अगर आप 1000 share खरीज सकते हो, 200 share, that's up to you, कि आपने कितनी shares खरीदने हैं, लेकिन अगर based on this fundamental analysis, आप खुद भी अपने analysis कर सकते हो, मैं आपको दिखाऊंगा कि इनका crypto जो है, Robinhood market का ब्लू चिप स्टार्क है, इनका market cap भी अच्छा है, around 14 to 15 billion dollars है, मेरे system की तरफ बढ़ते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा, कि मैंने खुद कितना investment किया है, और आपको क्यों करना चाहिए, पढ़ते हैं system की तरफ अगर आप मेरा Robinhood में investment देखिए, तो मैंने almost like 8,60,000 तक invest किया है, मैं 15,000 minus क्योंकि over all market down है, अब इसको हम नुक्सान नहीं कह सकते, नुक्सान stock market में हम किस चीज़ को कहते हैं, जब मैं इस चीज़ को, इस position को sell करू, as long as I'm holding, I'm good to go, मैंने Robinhood market के share, जो है मेरे पास अभी currently, मेरे पास 7,850 share है, share अगर 15 तक I'm not sure कि गिरेगा या नहीं बार, अगर share 15 तक there is no chances कि 15 प्याए, लेकिन अगर 15 तक गिरेगा, तो मेरा ये इरादा है कि मैं 1,00,000 का share और लोगा, अब fundamental analysis में आपको दिखाता हूँ कि ये company जो है बहुत ही solid है, इनका all time high अगर आप देखे 45 से लेके, अगर इनका जब IPO लाँच हुआ तर येड पे ते और 70 डालर तक जो है Robinhood all time high गया है, लेकिन chances है कि ये stock 2022 में all time high 50 से लेके 100 डालर तक ये stock जा सकता है, और मैं आपको वज़ा बताऊंगा कि क्यों, मैंने खुद investment किया है, सब को पता है, ना ये paper trading है, ना ये dummy account है, जिसे आप dummy कहते हैं, ये Robinhood है, और Robinhood में हमेशा real time trade होता है, तो अगर मैंने खुद 1,60 लगाए है, that means कि I know what exactly I'm doing, but I'm not saying कि आपको, अगर आपने लेना है, ना लेना है, हरी इनसान की जो है, अपनी एक analysis होते है, सो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि best on my analysis, ये stock जो है पचांस डालर से लेके 100 डालर तक क्यों जाएगा, सबसे पहले तो मैं खुद second number पे watch list पे हूँ, एक million लोगों से ज्यादा wait list पे है, customer crypto के wallet के लिए, और मैंने आपको बताए कि Robinhood जो है commission free broker है, ना selling fee charge करता है, ना buying fee charge करता है, only minor, अब Robinhood का fundamental analysis अगर हम balance sheet दे के, Robinhood का revenue जो है 1.7 billion है, which is very good, Robinhood के पास total cash on hand जो है 10.66 billion है, so, अब मैं आराम से सोख सकता हूँ, अगर मैंने 1.60.000 लगाया है, मुझे पता है कि Robinhood के पास 10 billion dollar cash है, तो ये मेरा पैसा, मुझे पता है कि ये मेरा पैसा कहीं नहीं जा रहा, Robinhood पे जो है total debt equity जो है, debt जो है 3.28 billion है, which is nothing, अगर एक company पे 3 billion कर्जा है, लेकिन उनके पास 10 billion जो है cash पे है, समझ में आरा है, so, अब अगर इन पे 12-15 billion कर्जा होता है, और cash on hand 1 billion होता, तो मैं डरता कि या रहा इसा नहो कि मेरा पैसा लेकि कर्जे बेदे दे, mostly अगर आप देखे, IPO पे जब जब company आई पियो जाती है, IPO क्या है, initial public offer, ये company आक्यू IPO पे जाती है, इन पे कर्जा होता है, लेकिन अगर खिलाडी इनसान हो, तो हमेशा balance sheet देख कि company से मुनाफ़ा लिकाल के side पे हो जाएगा, लेकिन अगर आपको fundamental analysis नहीं आते, और आप एक company में गुस जाते हैं, और आपको balance sheet का नहीं पता, तो ये company आकरते क्या है, कि ये IPO इसलिए जाते है कि login में पैसा invest करें, और ये पैसा अपने कर्जों में दे के company को बहाल करें, so I'm not saying कि IPO वाले लेडा गलत बात है, but mostly आपका पैसा stuck हो जाता है, so remember जब भी किसी भी नए IPO में swing trade long term के लिए अगर आपने investment करना है, तो आप हमेशा balance sheet दे के and अपना fundamental analysis करें, so ये ही ता आज का topic, अगर आपने Robinhood buy करना है 2022 तक hold करे, and इन्शालला कि ये stock जो है skyrocket जाएगा, and हम सब इन्शालला जो है आप सब लोग हो सकता है, इससे फाइदा उटाओ, and I know, I'm still hold कर रहा हूँ, 8000 shares के साथ, so देखते हैं कि अगर इस bearish market में ये और गिरता है, तो हम और लेंगे, अगर आप सीखना चाहते है, stock market के बारे में, जो भी e-commerce मेरे, जितनी भी strategies है, मैंची description में अपने course का link डाल दूँगा, अगर आप मेरे course में interested हो, अगर आप अमेरिका में रहते हो, अगर आप Robin Hood यूज़ करना चाहते हो, तो मैं नीचे Robin Hood का link पर डाल दूँगा, आपको 250 dollar का free share मिल सकता है, आप खुद को, उस share को claim करे, बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, लाइक बटन जरूर दबाए तकि channel को help मिले, और मैं हमेशा आप के लिए ऐसे content लाता रहू, टेक कियर, अल्ला हाफेज,